teen manthric पार्ट टेन बी। आज तक तुम्हारा ही इंतज़ार करते रहे थे। अब हम शुक सरोवर में डूब मरेंगे, तभी हमारे पापों का प्रायश्चित होगा। हम माँ को अब यह चेहरा दिखाना नहीं चाहते। उन्हें मेरा सौ सौ प्रणाम कहना और तुम मेरे अपराधों को क्षमा कर देना। अब हमें विदा दो। यह कहकर वह पीछे मुड़ा और वापस जाने लगा। उसके पीछे पीछे लक्षदत्त भी चलने लगा। पिंगल ने भागकर अपने भाइयों का रास्ता रोका और कहा, रुक जाओ भाइयों, जो हो गया सो भूल जाओ। अब दोनों को अब कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम सब एक साथ रहेंगे और नए सिरे से ज़िंदगी शुरू करेंगे। यह सुनकर वे दोनों और भी जोर जोर से रोने चिल्लाने लगे और कहने लगे, रास्ते से हट जाओ पिंगल, हमारे जैसे पापियों का डूबकर मरने में ही कल्याण होगा। हमें रोको नहीं, जाने दो। इतना कहकर वे दोनों आगे बढ़ने लगे। इतने में ही माँ भी दरवाजे पर पहुँच गई। अपने बड़े बेटों को रोते पछताते देखकर उसकी ममता उमड़ पड़ी और उनके दुर्व्यवहारों को भूल गई। वह वात्सल्य से उन्हें पुचकारती हुई बोली, रो मत बेटे, जो हो गया सो भूल जाओ। भगवान की दया से तुम्हारा छोटा भाई कमाकर काफ़ी धन दौलत लाया है। किसी बात की चिंता न करो और साथ रहकर सुखपूर्वक जीवन बिताओ। फिर हम अपने पापों का प्रायश्चित कैसे करें? दोनों बड़े भाइयों ने एक स्वर में पूछा। पश्चाताप ही सच्चा प्रायश्चित है। आप लोग अपनी भूल समझ रहे हैं, यही प्रायश्चित है। चलिए अब घर चलिए। पिंगल ने उन दोनों को हाथ पकड़कर घर की ओर चलने के लिए संकेत करते हुए कहा। माँ ने भी कहा, हाँ हाँ बेटे आ जाओ। तुमने जो कुछ अज्ञानवश किया है मैंने उसे माफ़ कर दिया है, क्योंकि मैं तुम्हारी माँ हूँ और तुम लोग आज भी मेरे सामने अबोध बच्चे ही हो। इसके बाद दोनों भाई अनिश्चित दिखाते हुए घर के अंदर आ गए। माँ ने तत्काल उन दोनों को पिंगल द्वारा लाए रेशमी वस्त्र देते हुए कहा, लो नहाकर ये कपड़े बदल लो। दोनों ने प्रसन्न होकर स्नान किया और सुंदर कीमती रेशमी वस्त्र धारण किए। फिर पिंगल और माँ की भूरी भूरी प्रशंसा करते हुए उन दोनों भाइयों ने इनका प्यार से आलिंगन किया। फिर पेट भर हाथ फेरते हुए बोले, अब तो बड़ी भूख लग रही है, कई दिनों से ठीक से भोजन नहीं मिला है। क्या घर में कुछ खाने के लिए होगा? अभी खाने का इंतज़ाम करता हूँ। यह कहते हुए पिंगल जादू की थैली लेकर रसोई घर में गया और माँ को उसे देखकर वापस आया।
चंद मिनटों में ही ताज़ा और स्वादिष्ट भोजन के साथ दो थालियां लिए माँ आ गई। इतना अच्छा भोजन देखकर दोनों भाइयों के मुंह में पानी आ गया। वे भोजन पर ऐसे टूट पड़े जैसे वर्षों से खाना नसीब ना हुआ हो। खाते खाते एक ने दिखाने के लिए कहा, इतना सारा खाना पकाने की क्या ज़रूरत थी माँ, हम कोई मेहमान तो नहीं है। ऐसा स्वादिष्ट भोजन तो हमने कभी चखा ही नहीं है। दूसरे ने आश्चर्य से कहा। इस पर पिंगल मुस्कुराता हुआ बोला, हम लोग अब हर रोज़ ऐसा ही खाना भोजन कर सकते हैं। यदि चाहे तो ऐसा भी कीमती भोजन हम नगर के गरीबों में भी खिला सकते हैं। यह सुनकर दोनों भाइयों को बहुत आश्चर्य हुआ। उस दिन रात के भोजन के बाद जीवदत्त और लक्ष्यदत्त ठंडी हवा में टहलने के बहाने घर से बाहर निकल पड़े। दोनों को पता चला था कि पिंगल अपने साथ बहुत धन लाया है। अब वे इस धुन में थे कि उसका सारा धन कैसे हड़प लिया जाए। इस काम में अभी थोड़ा समय लगेगा। माँ और पिंगल दोनों को यह विश्वास हो गया है कि हम लोग सचमुच अपनी करनी पर पछता रहे हैं, फिर भी धैर्य से काम लेना होगा, एक भाई ने कहा। तभी दूसरा भाई उसे डांटता हुआ बोला, अरे मूर्ख, धन तो हम लोग किसी न किसी तरह हड़प ही लेंगे, लेकिन इससे भी अधिक रहस्य से भरा है भोजन। क्या तुमने इस ओर भी ध्यान दिया है? माँ ने चूल्हा चौकी तो किया नहीं और एक से एक भोजन तैयार, आखिर यह हुआ कैसे? थोड़ी देर तक कुछ सोचकर लक्ष्यदत्त फिर बोला, मुझे तो ऐसा लगता है कि पिंगल कुछ मंत्र तंत्र सीखकर आया है। तभी उसने बड़े भरोसे के साथ कहा था कि नगर के सभी कंगालों को भी ऐसा ही भोजन दे सकते हैं। क्यों नहीं हम मौका देखकर माँ से पूछ ले, वह अवश्य ही रहस्य खोल देगी, जीवदत्त ने सलाह दी। दूसरे दिन जब पिंगल घर से बाहर गया तब दोनों भाई माँ के चरणों में बैठकर बातों ही बातों में भोजन का रहस्य पूछ बैठे। बहुत देर तक माँ ने थैली का रहस्य छिपाने का प्रयत्न किया, लेकिन जब ये दोनों हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाने लगे तो माँ ने उसे बताया। वह थैली दिखाती हुई बोली, इस थैली से जैसा खाना चाहो मांग लो, लेकिन इस रहस्य को किसी पर प्रकट न करना। तभी इस सच्चाई की जांच के लिए जीवदत्त ने बच्चों की तरह हट करते हुए कहा, माँ मुझे भी यह जादू करना सिखा दो। मैं इसी समय जलेबी खाना चाहता हूँ। माँ प्यारवश न सिर्फ उनके व्यवहार भूल गई, बल्कि यह भी भूल गई कि इन्हें यह रहस्य बताने से पिंगल को हानि पहुंच सकती है। उसने उन दोनों बेटों को मंत्र सिखा दिया और उन दोनों ने बारी बारी से मंत्र का प्रयोग कर थैली से तरह तरह के पकवान और मिष्ठान खाए। थैली की करामत देखकर जीवदत्त और लक्ष्यदत्त दोनों बड़े प्रसन्न हुए और मन ही मन उसे हड़पने की चाल सोचने लगे। उसी रात उन दोनों ने मिलकर पिंगल और माँ के विरुद्ध एक कुचक्र रचा। पहले उन दोनों ने मिलकर यह विचार किया कि किसी प्रकार पिंगल को घर से बाहर भेज दिया जाए, फिर माँ से सारा धन और जादू की थैली हड़प ली जाए। माँ इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। पिंगल को घर से बाहर भेजने के लिए एक सुझाव देते हुए जीवदत्त ने कहा, मैं परसों जब बाजार से गुजर रहा था तो मुझे एक नाविक मिला। उसे कुछ युवक नाविकों की आवश्यकता है, इसलिए वह मुँह मांगा धन देकर कुछ युवक नाविकों को खरीदना चाहता है। क्यों नहीं हम पिंगल को उस नाविक के हाथ बेच दे? हम उसके बड़े भाई और घर के मालिक भी तो हैं। सुझाव की तारीफ करते हुए लक्ष्यदत्त ने अपनी सहमति प्रकट की और कहा, चलो नाविक से मिलकर अभी बात कर लेंगे। इसके बाद वे तुरंत ही नाविक के घर पर पहुंचे। जीवदत्त ने घड़ियाल के आंसू बहाते हुए कहा, महानाविक, मेरा छोटा भाई पिंगल बहुत उद्दंड और दुष्ट है। वह हम दोनों और बूढ़ी माँ को बहुत परेशान करता रहता है और घर से धन ले जाकर फिजूल खर्ची किया करता है। हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि इस दुष्ट भाई के अत्याचारों से कैसे बचे। कहानी और है।